से स्रीकाल दर्सको, इस्तनपान जागरुकता महा के अफसर पर आज हमारे साथ हैं विशेशागी डॉक्टर, डॉक्टर प्रियांका शर्मा, जो की 40 अस्पताल चंडीगर में एक स्त्री रोग विशेशागी है, जिनके पास पिछले 13 वर्षों से इस छेत्र में व्यापक अन तो आये बिना समय को गवाई मिलते हैं, Dr. Priyanka Sharma से, वेलकम मैं, thank you so much for taking out some time for us, thank you so much, okay, तो आये चलते-चलते से पूछे हैं, हमारे questions, बहुत सारे हैं, जो दर्शक लेखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, तो पहला question है, कि बच्चे अता माले, ब्रेस्ट फीडिंग के की की फाईदे हैं, so, breastfeeding, बच्के बच्छ अर मां वास्ते बहुत इम्प्रチो चाहते हैं, बच्छ याँ बच्छ आज़िंग वास्ते, बच्छ आज़िंग के बच्चे बच्के इंपर्टेंग बच्चे इंपुर्टेंग के, बहुत सारे नूट्रिया थे बहुतंग प्रिजुटाइजं कोड़ि प्रितायों में चांवें रिखेंगी युडिग जो जो बेंगें जो अजिखेंगें डिफे लिएतायों जो नहीं हो निए भीडिन कोड़िए्जिय। and later on in life, when you have a dollar cent when you have a dollar cent, so what you do when you have diabetes is the issue, and celiac disease is the condition that is the incidence is the case in the kids, obesity is the trend in the children, and cardiac issues are the case in the children, leukemia, lymphoma, the other breast, blood cancers, these are the incidence is the case in the children, कि जा टेरुच्न से स्क्रण्स हजो अगिंध्राइन दिदनYAN ट梶ाल माँ। को …। थीरोडिशंत लिवया जान दिए पडॉरीय में रजी कर दिदम दा ने से एंसिदन काल जान एंसिदन डन एंसिदैन इंसिदन सार इंसिदम कालता है। म tandem type 2 diabetes, obesity, then hypercholesterolemia, इसारे इंसिदेंस काच्छाने है, so this is the best gift a mother can give to her child at the time of birth, so breastfeeding is a must. doctor, recent research कहीं और कहीं ये भी आया है कि ब्रें डेवलोप्में या कुछ ऐसा रिलेट है है सा? yes, so recent researches, they favor कि जडे बच्चे breastfed रहने हैं, they have a better intelligent question, and that metabolic syndromes, बच्चे आपकाट रहने हैं, and even autoimmune diseases जडेडिया है कि रुमेटाइड अर्थराइड या SLV, इना ये चांसे वी काट रहने हैं, so these are the recent researches. जो new moms हैं, जो नही मदर हैं, breastfeeding mothers, उनको issues, जाँचे नाइ, उसके लिए, जो हमारे healthcare प्रोवाइडर से, जो किस तदिके से मदद कर सकदे हैं? So, see, breastfeeding वास्टे, सब्सक्राइड इस इंपॉर्टे, right from the home to the hospital, ठीक है? So, आपा जडेडियोना नो proper knowledge regarding breastfeeding, कि वाइड इस इंपॉर्टेंट, कि ये ये दे benefits है, mother वास्टे, baby वास्टे, and what is the ideal time, जो में breastfeeding, within half an hour of the birth ही शुरू हो जाने जाहिए है. So, all this knowledge or counselling जेड़ी है, ये राइट from the pregnancy period ही ही आपा सब्सक्राइड कर दिन है. So, this is how we motivate the mother that she is morally up to you, because she has to feed the baby, that she can prepare you mentally, emotionally, physically. So, this is how we can help them. Okay. So, I had also heard that there are many times when mother new moms बन जाती हैं, पर उनको ब्रेस्ट में दूद नहीं आता है. So, this is a myth, you know. Every mother has a potentially, she can produce that much amount of milk. Until and unless कोई ब्रेस्ट सर्जरी ना हो यहीए, या कोई ग्रेव मेडिकल कंडिशन ना हो mother दूरिं प्रेगनेंसी या उस तो पहले जो फेस का ली है. But otherwise, milk production जेड़ी है, वो सब मदर्स विच एकुली बन जान दी है. But it depends कि ओनादी कौंसलिंग इस इंपर्टिंग कि वाई बच्चे नु बार बार फीड कराना है, ताइमिंग इस इंपर्टिंग कि बच्चे नु फीड कराना है, and then ब्रेस्ट नु किमें केर करना है, कि इस बेट डाइट ले नहीं है, ब्र Agric kettle, रartiफ इस लिए के फिरिफट पराईट जहीं, क्लस अभी सब्सक और सब्सक्राण म्यवड करोते हैं, कि मदर मौन नु अशु नु आ की इस difियर, ब्रेतमन नु को यू राइशन हैya, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, तो बेबी, जो ब्रेस्ट फेट बेबी है, वो यूशली अपना दो या तिन कंटे चिक वरी फीड लेगा हू बाइस, ठीक है? So, I think, this is more on demand, कि जिमें मदर नोस बेटर कि बेबी नु का दो पुख लगी है, So this is why breast milk, breast feeding is being promoted, कि अधर नोस बेटर कि बेटर कि बढू जाना बाइड नु कि कोड़ो बेबी नु कोख लगी है, या कोड़ो जिस्ट, बेटर वाट लेगे है, कि अधरो बेडिनो कोख लगी है, कि बेड़ो जुख लगी है, किवरो जुख लगी है, या किवरो जुख लगी a nutritious diet is very important for the better production of the milk तो मतलब जो easily available चीज़े हैं उससे भी आप जो है अपनी ब्रेस्ट फीड को improve कर सकते हैं, milk को improve कर सकते हैं, easily available नहीं नहीं, जीरा, लॉंगी, in your kitchen ओली, in your kitchen yes, of course तो दोक्टर तुसी ओमावादो क्या सला दिना चाहोगे, जो की working है और वो अपना ब्रेस्ट फीड करना चाहते हैं, उनका रूटीन के लिए क्या सला दिना चाहोगे? So, you know, आजकालता offices which we, they have the baby friendly rooms, या लेक्टेशन रूम्स हुंदे हैं, majorly so, जड़िया व्रेस्ट फीमेल हैं वो अपने काम दिन आलना अपना ब्रेस्ट फीडिंग भी मिंटें कार सकती हैं कि जिस दुरान दिया वो कि अपना मिल्क एक्स्प्रेस कर के लाख सकती हैं और अप्स्प्रेस्ट मिल्क हैं अट रूम तेम्परेचर अपना फूर्स वास्ते राख सकती हैं यूस कार सकती हैं अफ वी किप इन फ्रिज द फूर्स दिग्री ता वनुट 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 वर्ट इसकती हैं यूँए उक अराण गी यह दू फीड दे सकती हैं ब्रेस्ट मिल्क and उस तो बाद जदो जदो उन्हों टाइम मिले या पनी रूटीन विचो शी शुड बे गिविंग प्रेस्ट फीड यह नो इस इस हाओ दे कन मेंटें and by the time when they are working कारविच कोई नहीं है ना ही कोई एकसेस है लेके जान दा मिल्क जो भी उना ने एक्सप्रेस कीता है by that time formula milk दे सकते हैं but for that तुसी अपने पेडिरिशन अलगाल करो कि केड़ा formula is the best for the baby कि जड़ी ओ लिया उस एज देमांड्स नो पूरी कर सकते हैं कि आप अज प्रेस्टिंग से रलेटेजिए काफ सावे सावे मिथ हैं जो साइटे में पहले हूए है तो आप उसकी बारे में क्या बूलना चाहूंगे? जी जी, so commonly there are, we encounter so many myths in the OPD also, बड़े सारे क्वेस्टें रहने हैं, कि जवें, there's a very common myth that mother breastfeed कर रही है, तो उनों हमेशा प्लेन डाइट लेन हैं, हम् जाप्ट दिलिवरी तो बात, mother aapne routine but nutritious diet, बातरों हमें कार सकती है, and baby realizes it and accept it. Okay. Okay, so this is a fact. Then there is one more myth that, mother is a болt, coughs, sneezing, but it should not be fed. Okay. So this is also a myth, also a society, breastfeeding is equally important even at that time. okay, और बच्छेनों दो इंफेक्शिन फिल्क तो नहीं जाएगी okay yes so there's one more myth कि every time you feed the baby, clean the nipples there is no need of cleaning the nipples क्योंकि तो थे उते हेल्दी बैक्टीया उने है and baby knows the smell of the mother the touch of the mother so they have not to be cleaned every time okay right so there's one more myth कि every time baby cries तो पुखी उनु फिल्टी जाहीडी and mother knew stress हो जाना कि हुने धिद घ्राइज एग अना गें अगेंग बेभी इसकानी अगे ऑंड़ा है कि या एगा नौरी भी प्रोपर्पर नहीं आगी है पर्रे एंगे पारमेटर्स हुन थे लिएंग है and he just want to get to his mother, okay? So, these are the common myths for this. एक एवी है कि जिब बेस्ट फीट कराना तो सोर निपल सा होनगी होनगी. So, this is again a myth. क्योंकि सोर्नेस जडी निपल दी है, that means कि there is some issue with the latching यह फिर पोसिशनिंग फ बेपी. कि यह ता लैच ठीक नहीं कर रहे है, यह अधी पोसिशन ठीक नहीं है दूरिंग फीटिंग. So, for this thing, lactation consultant सुन दे हैं यह talk to your doctor regarding this thing, कि ओ दसन की, what is the proper way to latch? Okay. Doctor, अभी हम एक बिक सिटीज में रहते हैं, मेट्र सिटीज में रहते हैं, जहां सारी सुविदाएं हैं, पर ऐसे भी कुछ छेत्र हैं, जहां पर सारी सुविदाएं नहीं है, कल सेंटें नहीं है, तो वहां हम लोग कैसे मदद कर सकते हैं, ब्रेस्फीदिंग मोम्स की? Yeah. So, जेडे परिफ्रीज हैं साडियां, यह जिथे छोटे सेंटर्स हैं, यह स्टाफ एप्रोपरिएंट नहीं हैं, तो ओधिये जो अपनी नरसिंग स्टाफ है, यह जेडे अंगन्वाडी वर्करस हैं, औरून हो अमटन प्रडूगेट कर सकते हैं, सो धम ज़े अंगनवारी वर्कर्स प्रेगन फीमेल्स को जाने अपनी विजिट्स थे उना उस ताम एंकरेज कार सकन फर ब्रेस्ट फीडिंग उना फाय और नुकसान दोनों दास सकन और सेकंड इस की जड़ आपा सेंटर दे अंदर पिक्टोरल चार्च लगा सकते हैं की दूस इस अंगनवारी इस के लिए और नुकसान फिरफ नाथ फिर बर्हु टीयू इस की प्रेगन डोला करन अंगन एट कर देज का विजिए नहीं है लागन पारन आपकर देजिए गालने में तो एक कि उस्टेटिंग ढगन कारता थे तो इस से की अंगन कार से हम चेंगन आपकर र पर रेसेंटली देलिवर्ट आप सारी मदर्स नो विसेत कर देख लिए उस ताम एक पर रहुना आप बेन प्रॉम्माशन रिगर्दिशन अग्डेशन बेन पर ब्रॉस्ट रॉस्ट लेस्ट यह रिज्ग्राइशन बेन ब्रॉस्ट हैं not even water, we don't need water so everything is there in the mother's milk so 6 months of exclusive breastfeeding should be there after the 6 months, we will start the weaning the other appropriate solids or semi-solid foods, paed so children want growth and development but still, the Mother Milk 50-40 % of the energy, is the same day in the phase so Mother can feed upto 2 years adequately she can feed upto 2 years Okay? झाल सबस्टे है निही हमोडी करती है So, जडे ब्रेस्ट फीट बेबी इसे हना है उजली ओपना 2-3 हुष जड़ रिपीत जड़े लेलंगे But, अगर कोई नुबोर्न बेबी इसे प्रेश फूर और फीट इसे स्लिपिंग, ता उनोठाके फीट कराना ही इसे इंपॉर्टेंग है यह बतलब है कि बेबी इस लिटल लिस अथिव तीफ इस जा राध अप्टिफ इस नियुबॉर्न बेबी फिर्स्ट्री मन्स विछ राध विछ भी बराबरी उठेगा एक जए तो अधर स्लीप साइकल अप्र नहीं लगता है then from the other one not ki jaldi jaldi she should change it but pahala ikh prest to properly feed kar ake then she should shift to the another breast dadya naniya hei kahti hai ki jab jab bacha rohe to doodh maang ra ho ga ya doodh pila doos ko we have already discussed this thing ki every time he is not asking for milk sometimes he is just going for a pacification ho aapne aamno sirf shant ka rya sucking reflex ho daa instinct ho dae and he just want to be with the mother agar bacha haar feed to baat dhe dho kante soo raha to ba he is adequately fed yes thank you so much doctors baaki doctor ne hai maare saath jo sanchha ki hai janakari bauhti mahtapur hai ki navi mama noo jitna breastfeeding important hai dhena bacchi ke liye bhi utna zahada important hai lena aur ek bond create ho jata hai aur jab bhi agar bacha ro raha hai toh uska matlab ye nahi hai ki isko breastfeed karna hai kis samay karna hai aur kis samay nahi karna hai sare janakari hame doctor ne bhohti achi tariki se di hai jate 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 aap kuch sandesh hame hamaari viewers ko deena chahe hai toho yes so breastfeeding bhoat important hai this is the best gift a mother is giving to her child and edhe vasthe mother needs everyone's support doktor di support chahi di hai jo ki properly unha nu knowledge de sake morali aap kar sake and husband and kardiyan di support chahi di hai taakhi hunnho kadi wiki kisya randhi koi insight issues na rhen ya kadhi koi embarrassing moment na rhen so that ki o khul ke aapne bache nu breastfeed karva sake and mother daavi rai hai to ask for everything about breastfeeding ya hunnho kadi koi parishanhi ariya ya na koi mit hoode manuwech hai kyo khul ke aapne doktor na gal kare doktor eh eek question aapne aur jana chaaheke ki is vaatth hum ek bade city mein rehere hain ari kafi sari moms hai nahi mawa hai jo achi jagape rehti he hunnhe sari sourses avalable hai lekin jo pichehdehde pinda me rehti he jo gao me rehti he hunnko he e health care or ye jo concentrate nne he woh kone provaiite kare sakta hai So, जिनने भी अपने पिंडा इलाकिया विच पीछ सेंटर्स हुंदे हैं And they have आंगनवाडी वर्कर्स होथे रहन दिया है So, आशा वर्कर्स जिडिया है कि अपने प्रॉपर्ली एजुकेट कर सकते हैं The nursing staff can properly educate regarding the benefits of breastfeeding or what should be the ideal timing or how long to breastfeed So, आशा भी प्रॉपर्मेशन आपने प्रॉपर्मेशन आपने प्रॉपर्ली एजुकेट कर सकते हैं They can reach up to the common people there उनको जरूरी है पाले देना बिल्कुल, पाले आपने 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 एजुकेट कर सकते हैं So that every time they go for their routine, check-ups, or routine visits, so that they can educate the pregnant females And even after delivery of the female, they can do lactation or breastfeeding benefits, so that they can be more at the same time And the second thing, we can do limited resources, which is the pittoral charts Okay Do's and don'ts, what should I do, what should I do, what is the time Or are the pittoral charts such as myths All the charts can be put in our centers That every time patients are coming for their routine check-ups Then they look at the time and they get queries about what to do or what to do Every time they go to the centers, they register on their mind That yes, this is important and this is what to do Doctor, this is a lot of postpartum depression Actually, this is a lot of postpartum depression But now it has come a lot of postpartum depression Or stress or family support pain So in that case, the milk comes from that process Or the supply of it is reduced, like that? Yes, anxiety issues Mother has the milk production Because their brain reflexes, they are active And there is release of oxytocin hormone Normally the milk production And then there is ejection of that milk But any kind of stress Any kind of depression Any kind of anxiety That can hamper the production of the milk Due to breastfeeding Cardiaan support is very important Social support Cardiaan support So that mother can breastfeed the baby Along with the nutritional support Along with the nutritional support This is a very important support Because a relationship Which is always for us And when he comes with his child He has become a relationship So it is very important for him Yes Thank you so much, Doctor Once again You have enjoyed our viewers Thank you so much for taking out some time for us Thank you